Friends, welcome back to my channel. आज आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ lauki ke kofte की रेसिपी। बहुत सिंपल, इजी और फटाफट से बन जाएंगे। बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने एक Lauki भी ली है, इसे घिया भी बोलते हैं, दूधी भी बोलते हैं। इसे हमने पहले से वॉश कर लिया था, एजेस को थोड़ा थोड़ा कट कर दिया है। अब सिंपली आपको इसका छिलका अलग करना है। तो यहाँ पर हम ये एक घिया जो हमने ली है, बहुत ज़्यादा बड़े साइज़ की नहीं है, तो आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। यहाँ पर हमने इसको अच्छे से पील कर लिया है। आपको एक बड़ा बर्तन लेना है और आपने इसे पहले बीच में से कट कर देना, क्योंकि हमें इसे कद्दूकस करना होगा ना, तो वो करने में इजी रहेगा। आपको ये लेना है और इसमें ना आपको बारीक वाले में नहीं करना है, आपको जो थोड़ा थिक वाला रहता है ना, उसमें इसको अच्छे से कद्दूकस करना है इस तरीके से। सॉफ्ट पोर्शन रह जाता है ना, उसको आप हटा देना। तो यहाँ पर इसमें आप डाल देना नमक, तो आधा चम्मच जितना आप इसमें नमक डाल देना और फिर आप इसको अच्छे से मिक्स कर देना। देखिए इस प्रोसेस से होता क्या है, घिया में पानी बहुत होता है, अगर आप नमक डाल देंगे ना तो जो एक्स्ट्रा पानी रहता है ना वो भी निकल जाता है। तो इस तरीके से मिक्स करने के बाद में पाँच मिनट के लिए रख देना, पानी रहता है वो अच्छे से रिलीज़ कर देती है। तो यहाँ पर हमने लिए हैं दो Tamatar, छोटे साइज़ के Tamatar हैं। अब इसी में हम एक पूरी घिया की सब्ज़ी बनाकर दिखाएंगे। और आप चाहें तो दो Tamatar की जगह एक Tamatar भी ले सकते हैं। उससे सब्ज़ी कैसे बनेगी ना, थिक सब्ज़ी बनेगी, पर कैसे वो आगे आपको बता देंगे। तो एक हरी मिर्च ली है, रफली कट करके हमने इसमें डाल दी है। यहाँ पर आपको चाहिए दो वाइट Bread. आपको क्या करना है, सिंपली इसकी जो एजेस है ना, इसको हल्का सा, जो खाली जो थोड़ा सा ब्राउन पार्ट रहता है ना, उसको आपको बस हल्का सा हटाना है। इससे होगा क्या, इससे आपकी जो ग्रेवी है ना उसका अमाउंट बढ़ जाएगा, साथ में वो ना थिक बनती है और टेस्ट में आपको कोई कह ही नहीं सकता है कि ये ग्रेवी में Bread पड़ा हुआ है। चाहे Tamatar महंगे हों चाहे सस्ते हों, ढाबा या रेस्टोरेंट में ये होता है। इसमें आप डाल देना थोड़ा सा पानी और सिंपली आपको इसे पीस कर तैयार करना है। तो यहाँ पर इसे हमने पीस कर तैयार कर लिया है। टेक्सचर आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट है। तो यहाँ पर ये Tamatar का पेस्ट बनकर तैयार है। अब जो घिया है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। इसे आपको इस तरीके से एक साइड में करना है और हाथों पर जितना अमाउंट में एक बार में आ जाए उससे इसे इस तरीके से अच्छे से प्रेस करना है, ताकि इसका जो जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। और इस घिया में ना नमक का टेस्ट होता है, आपको बाद में अलग से नमक डालने की ज़रूरत नहीं होती है। तो यहाँ पर ये हमने कर लिया है। इसी तरीके से हमने पूरी घिया को कर लिया और पानी देखिए कितना है। अब यहाँ पर इस प्लेट में इसको हल्का सा इस तरीके से फैला देना। अब इसमें हम ड्राई मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने लिया है आधा चम्मच Dhaniya Powder, साथ में one third spoon Aamchur powder, one third spoon हमने लिया है Haldi Powder, one third spoon हमने लिया है लाल मिर्च पाउडर और इसी के साथ में आप लेना चार पिंच Hing और one third spoon Garam masala.
और इसमें हम डालेंगे बेसन। तो अभी आपको नॉर्मल जो चम्मच होती है उसको भरकर बेसन लेना है। तो यहाँ पर हमने दो चम्मच भरकर बेसन लिया है। ज़रूरत के हिसाब से हम इसमें बेसन ऐड करते जाएंगे, एक साथ नहीं डालेंगे। और आपको इसमें नमक बिल्कुल नहीं डालना है, पानी बिल्कुल नहीं डालना है। बस आप इसे मिक्स करते जाइए, थोड़ा बहुत मॉइस्चर इसमें रहता है, उसी से ये अच्छे से हो जाएगा। और कोशिश करना कि घी ज़्यादा होनी चाहिए और बेसन कम होना चाहिए। अभी यहाँ पर दिखने में भी बेसन इसमें कम लग रहा है, जब इसको बाइंड करेंगे तो वो इतने अच्छे से नहीं होगा, तो हम इसमें थोड़ा सा बेसन और ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक चम्मच बेसन इसमें और ऐड कर दिया है। वापस से इसको अच्छे से मिक्स करना है। तो यहाँ पर ये देखिए, ये इस तरीके से अच्छे से बनकर तैयार हो गया है। और घिया ना अमाउंट इसका कम हो जाता है, तो आप चाहें तो बड़ी घिया ले सकते हैं, एक की जगह दो भी ले सकते हैं। इस तरीके से थोड़ा अमाउंट हाथ में लेना और इस तरीके से इसको घुमाते हुए बस सिंपली इस तरीके से बॉल बनकर तैयार हो जाएगी। और जैसी बनाई है ना ये वैसा ही रहेगा। तो जितना भी आप बनाए ना एक साथ में सारी बॉल्स बना के रख लेना। इससे क्या होता है ना, ये अभी स्टार्टिंग में ही ना अच्छे से इसकी शेप और ऐसी ही रहती है। तैयार है, फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने पैन में Oil लिया है, ज़्यादा Oil नहीं लिया है। और आप चाहें तो जब इसे पैन में डालें ना तो हाथ में आपको इस तरीके से इसकी बॉल लेनी है, हल्का सा इसको इस तरीके से करना है, ये और अच्छे से गोल हो जाएंगे। और बस एक एक करके हमें ये सभी kofte इसमें डाल देने हैं। अच्छा, फ्लेम का ध्यान रखना, Oil ज़्यादा गर्म ना हो और लो भी टेम्परेचर ना हो। तो फ्लेम को रखना है मीडियम टू हाई स्टार्टिंग में। और स्पून से ना हल्का सा Oil इस तरीके से इसके ऊपर डाल दोगे तो इसका अपर साइड का जो बेसन है ना वो थोड़ा सा सेट हो जाता है, जिससे कि आप इसे आराम से पलट सकते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा इस तरीके से Oil डालने के बाद में आप इसे आराम से पलट देना। और यहाँ पर इन सभी को हम बीच-बीच में पलट पलट के सभी साइड से अच्छा गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। और चाहें तो ऐसे भी कर सकते हो, ये अपने आप ही घूम जाते हैं। तो यहाँ पर ये सिककर तैयार हो गए हैं, कलर अच्छा आ गया है। निकाल लेते हैं इन्हें और ये जो एक्स्ट्रा Oil है ना इसे भी निकाल लेते हैं। बस आपको दो चम्मच तेल रखना है, इसमें डालना आधा चम्मच Jeera, दो पिंच Hing आपको इसमें डालनी है। इसे आप भुनने देना। जो लोग इसमें अनियन या garlic डालना चाहते हैं ना वो अभी इसमें डाल सकते हैं। हो गया है, इसमें डाल देना आधा चम्मच haldi powder और जो Tamatar ब्रेड का हमने पेस्ट बना के रखा है वो इसमें डाल देते हैं। अब यहाँ पर आपको इसे तब तक पकाना है जब तक कि Oil इससे अलग नहीं हो जाता है।
ये जो टमाटर और ब्रेड वाला प्रोसेस है ना, ये आप किसी भी सब्ज़ी में यूज़ कर सकते हो। दाल में मत करना, बाकी आप मटर पनीर बनाते हो या फिर आप पनीर की कोई सब्ज़ी बनाते हो उसमें कर सकते हो आराम से। तो यहाँ पर Oil अलग हो गया है, इसमें मसाले डालेंगे आधा चम्मच Dhaniya Powder, वन थर्ड स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, वन थर्ड स्पून इसमें जाएगा Aamchur Powder और आधा चम्मच Kitchen king masala, साथ में आधा चम्मच Kasuri methi. सभी चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स करना है और एक मिनट के लिए बस आपको इसे भूनना है, जिससे कि हमने इसमें जितने भी ड्राई मसाले ऐड किए हैं ना वो सभी अच्छे से भुन जाएंगे और एक जैसा इसका टेक्सचर आ जाएगा। फ्लेम को आपको रखना है लो टू मीडियम और बस एक मिनट तक आपको इसे पकाना है। इसका कलर चेंज हो जाएगा और Oil भी इससे सेपरेट हो जाएगा। अब इसमें डालेंगे हम पानी। तो यहाँ पर हमने इसमें एक ग्लास पानी डाला है और इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इसमें डालेंगे हम नमक स्वाद अनुसार, ग्रेवी के हिसाब से डालना है। बाकी जो हमने kofte तैयार किए हैं उसमें ऑलरेडी नमक है, उबाल आने देना। उसके बाद में आप इसमें ये kofte डाल देना। यहाँ पर kofte कम हो गए हैं और ग्रेवी ज़्यादा हो गई है। कोई नहीं, आप एक ब्रेड और एक टमाटर की ग्रेवी भी बना सकते हैं। ढकने के बाद में 10 मिनट के लिए पकाना लो फ्लेम पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ग्रेवी की थिकनेस, कलर परफेक्ट है। तो यहाँ पर अब हम गैस को बंद कर देते हैं, क्योंकि जैसे ठंडा होंगे ना तो ये जो ग्रेवी है और भी थिक हो जाएगी। इसमें डाल देना अब Garam masala one third spoon. One third spoon मैंने मोस्टली चीज़ें इसलिए ली हैं क्योंकि अमाउंट कम है। बाकी जितना आप अपने घर में बना रहे हैं ना मसालों का अमाउंट उसी हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर तैयार हो गए हैं एकदम परफेक्ट थिक ग्रेवी के साथ में और सॉफ्ट kofte. तो आप इस kofte को अपने घर पर चावल के साथ में, रोटी पराठे के साथ में बना सकते हैं। इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई करना और पसंद आए तो लाइक शेयर करना मत भूलना। कमेंट करके बताना आज की रेसिपी कैसी लगी। Thank you.